Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस ज़रूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज की वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, यम दिया कैसे निकाला जाता है, यमदीप कैसे जलाया जाता है। धनतेरस 2022, धनतेरस पर आखिर यम के लिए क्यों जलाया जाता है दिया, जाने इसका धार्मिक महत्व। दीपावली से दो दिन पहले धनतेरस के दिन मृत्यु के देवता यम के नाम पर दीपदान की परंपरा है। धनतेरस के दिन दरवाजे पर सारी रात जलने वाले तेल के चौमुख दिया का क्या महत्व है? कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी कि धनतेरस के दिन यम के नाम से विशेष रूप से दीपदान की परंपरा है। आस्था और विश्वास से जुड़े इस महापर्व पर ये साधना धार्मिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन यम के लिए आटे का चौमुख दीप बनाकर घर के मुख्य द्वार पर रखा जाता है। घर की महिलाएं रात के समय दीप में तेल डालकर चार बत्तियां जलाती हैं। इसके बाद विधि विधान से पूजा करने के बाद दीप जलाकर दक्षिण दिशा की ओर मुख कर मृत्युना दंड पाशाभ्या कालीन श्यामा त्रयोदश्या दीपदानत सूर्यजः प्रियताः मम मंत्र का जप करते हुए यम का पूजन करती है। धनतेरस पर यम की पूजा से जुड़ी पौराणिक कथा। एक बार यम ने अपने दूतों से पूछा कि क्या तुम्हें प्राणियों के प्राण हरते समय तुम्हें कभी किसी पर दया भी आती है? यमदूतों ने संकोच में कहा, नहीं यमराज। तब यमराज ने उन्हें अभयदान देते हुए कहा, डरो नहीं, सच सच बताओ। तब यमदूतों ने बताया कि एक बार उनका दिल किसी के प्राण हरते समय वाकई डर गया था। दूतों ने यम को बताया कि एक बार हंस नाम का राजा शिकार के लिए गया और भटक कर दूसरे राज्य की सीमा में चला गया। उस राज्य के शासक हेमा ने राजा हंस का बड़ा सत्कार किया। उसी दिन राजा हेमा की पत्नी ने एक पुत्र को जन्म दिया। ज्योतिषों ने नक्षत्र गणना करके बताया कि ये बालक विवाह के चार दिन बाद मर जाएगा। राजा हंस के आदेश से उस बालक को यमुना के तट पर एक गुफा में ब्रह्मचारी के रूप में रखा गया और आदेश दिया गया कि उस तक किसी स्त्री की छाया तक न पहुंचने पाए।
फिर ऐसे हुई राजकुमार की मृत्यु। किंतु विधि का विधान तो अडिंग होता है। एक दिन राजा हंस की युवा बेटी यमुना के तट पर निकल गई और उसने उस ब्रह्मचारी बालक से गंधर्व विवाह कर लिया। विवाह के चौथे दिन वे राज, राजकुमार मृत्यु को प्राप्त हुआ। दूतों ने कहा कि महाराज, हमने ऐसी सुंदर जोड़ी कभी नहीं देखी थी और उस उस महिला का विलाप देखकर हमारे आंसू भी निकल आए थे। इसके बाद यम ने पूछा भी द्रवित हो गए थे। यम ने बताया अकाल मृत्यु से बचने का उपाय। यम के दूतों ने उनसे पूछा कि महाराज, क्या अकाल मृत्यु से बचने का कोई उपाय नहीं है? तब यमराज ने कहा, धनतेरस के पूजन एवं दीपदान को विधि पूर्वक पूर्ण करने से अकाल मृत्यु से छुटकारा मिलता है। जिस घर में ये पूजन होता है वहाँ अकाल मृत्यु का वास भी नहीं फटकता। इसी घटना से धनतेरस के दिन धन्वंतरी पूजा पूजन सहित दीपदान की प्रथा का का प्रचलन शुरू हुआ। और हम सबके घर में धनतेरस के दिन जब सारे परिवार खाना खा लेते हैं उसके बाद ही जी हाँ यम का दीप निकाला जाता है। और यम के दीप में जो होता है वो अनाज रहता है और चार मुहानी जो होता है पूरे घर में दिखा के चार मुहानी पे जाके रख दिया जाता है यम का दीप। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये यम दीप वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.